Assalam O Alikum, मैं महाम शहजाद, आप देख रहे हैं cook tutorial. आज हम बना रहे हैं Fried Rice और Chicken Manchurian. पहले हम Fried Rice बना लेते हैं। Fried Rice के लिए हमने लिए हैं 1 कप गाजर, 1 कप बंद गोभी, 1 कप जो है हमने Shimla Mirch ली है। इन तीनों चीज़ों को हमने बारीक काट लिया है। हाफ टी स्पून हमने Chicken Powder लिया है, 1 टेबल स्पून मैंने पिसी हुई Kali Mirch ली है, 1 टेबल स्पून Safed Mirch ली है, 1 टेबल स्पून Soya Sauce लिया है, 1 टेबल स्पून Chilli Sauce लिया है, 1 टेबल स्पून Vinegar लिया है और 4 से 5 अदद हमने Lehsan के जवे ले लिए हैं जिनको हमने बारीक काट लिया है और 2 अंडे लिए हैं जिनको हमने फेंट लिए हैं। जो 2 अंडे हमने फेंट के रखे हुए हैं उसमें हम 1 टीस्पून Kali Mirch डाल देंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पतीली के अंदर मैंने जो है 2 टेबल स्पून तेल ले लिया है। हम अंडे को तेल में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हम अंडे में चमचे चलाते हुए ही इसको पकाएंगे ताकि जो है छोटे छोटे पीसेस में अंडा टूट जाए। अंडा अच्छे से पक गया, अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको एक साइड पर रख देंगे। अब मैंने उसी पतीले के अंदर 2 टेबल स्पून तेल और डाला है और इसमें हम अपनी सारी सब्जियां फ्राई कर देंगे। पहले हम गाजर फ्राई करेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए गाजर को हम इसमें अच्छे से पकाएंगे ताकि जो सब्ज़ी में कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और जो है सब्ज़ी बहुत ज़्यादा नरम भी ना हो जाए। बस इतनी देर ही हम इसको पकाएंगे कि इसमें थोड़ा सा क्रंच बाकी रहे और ये बहुत ज़्यादा नरम भी ना हो जाए। अब इसमें हम बंद गोभी और Shimla Mirch डाल देंगे और इनको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे 1 मिनट के लिए। और अब हम इनको प्लेट में निकाल के एक साइड पर रख देंगे। यहाँ मैंने 4 कप पानी ले लिया है, इसको मैंने उबालने रख दिया है। 2 Chicken Stock लिए मैंने, 2 कप चावल लिए, उनको मैंने भिगो के अच्छे से धो लिए है। पानी में जब उबाल आएगा तो हम इसके अंदर पहले Chicken Stock डाल देंगे। Chicken Stock डाल के हम इसको मेल्ट होने तक का वेट करेंगे। जब ये अच्छे से घुल जाएगा तो फिर हम इसके अंदर चावल डाल देंगे और चावल को हम जस्ट सिंपल बॉयल करेंगे। मैंने इसके अंदर 1 टेबल स्पून नमक भी डाला था पानी में, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिएगा। चावल अच्छे से हमारे बॉयल हो चुके हैं। अब हम इनका पानी फेंक देंगे और चावल को किसी छन्नी में रख लेंगे। अब हमने चावल को बड़े पतीले में डाल दिया है। इसमें हम सारी सब्जियां डाल देंगे, सारे मसाले और सॉस वगैरह डाल देंगे इसके अंदर और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। फिर हम इसके अंदर अंडा डाल देंगे, जो अंडा हमने बना के रखा हुआ था वो डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हम बिल्कुल दम वाली आंच पे ढककर पका लेंगे 5 मिनट के लिए। चावल हमारे बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। अब हम Chicken Manchurian बना लेते हैं। Chicken Manchurian के लिए हमने लिए 500 ग्राम चिकन। चिकन हमने बोनलेस लिए, छोटे छोटे क्यूब्स में कटी हुई। हाफ कप हमने Ketchup लिया है, हाफ कप हमने Chilli Garlic Sauce लिया है, 1 Chicken Stock लिया है, 1 टेबल स्पून हमने Vinegar लिया है, 1 टेबल स्पून Soya Sauce लिया है, 1 टेबल स्पून Chilli Sauce लिया है, 2 से 3 अदद हमने Lehsan के जवे ले लिए हैं जिनको हमने बारीक काट लिया है। Peri Peri Sauce लिया है हमने हाफ टी स्पून, पिसी हुई Safed Mirch ली है हमने 1 टेबल स्पून, Kali Mirch ली है हमने 1 टेबल स्पून, Cheeni ली है हमने हाफ टी स्पून। एक पैन में हमने 2 टेबल स्पून तेल डाल दिया है। इसके अंदर हम जो है Lehsan डाल देंगे। Lehsan को हम पहले अच्छे से सौते कर लेंगे।
अच्छी सी खुशबू आने तक इसको पका लेंगे। फिर हम इसके अंदर केचप डाल देंगे, चिली गार्लिक सॉस डाल देंगे, Soya Sauce, Chilli Sauce, Vinegar, ये सब चीज़ें डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें Chicken Stock डाल देंगे और Peri Peri Sauce डाल देंगे। Chicken Stock अब हम मेल्ट होने तक का वेट करेंगे। Chicken Stock अच्छे से हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हमने यहाँ पर 1 कप पानी में 3 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर अच्छे से मिक्स कर लिया था। इसके अंदर हम अब कॉर्नफ्लावर वाला मिक्सचर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हल्की आंच पर ही हम इसको पका लेंगे गाढ़ा होने तक। इसके अंदर हमने काली मिर्च, सफ़ेद मिर्च और चीनी डाल दी है। इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हम थिक होने तक का वेट करेंगे। ये हमारा अच्छे से थिक हो चुका है। इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में अलग से। इसी पैन के अंदर मैंने 2 टेबल स्पून तेल और ले लिया है। इसमें हम चिकन डाल के चिकन को फ्राई कर लेंगे अच्छे से। चिकन क्यूब्स में और बिल्कुल छोटी-छोटी कटी हुई है तो हमारी चिकन जल्दी ही अंदर से गल जाएगी। चिकन का कलर चेंज हो चुका है, लेकिन अभी हम इसको 2-3 मिनट और पकाएंगे ताकि अंदर से भी गल जाए। चिकन हमारी अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसके अंदर मंचूरियन डाल देंगे जो हमने बना के रखा हुआ था। इसको हम 1 से 2 मिनट तक पका लेंगे अच्छे से। अब हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। प्याज हमने एक अदद ली थी, उसको हमने क्यूब्स में काट लिया है। प्याज डाल के हम इसको 1 मिनट के लिए पका लेंगे। यह हमारा Chicken Manchurian भी बन के तैयार हो चुका है। इसको हम डिश आउट कर लेते हैं।
ये हमारे Fried Rice और Manchurian बनके तैयार हो चुका है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को मस्त लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।